DNA एक पारिवारिक शो है और हमें पूरी उम्मीद है कि आप अपने पूरे परिवार के साथ बैठकर ही हमारा ये शो देखते हैं और हम चाहते भी ये हैं कि पूरा परिवार हमारे इस शो को देखे। इस शो की खबरों और भाषा के चयन के दौरान हम इस बात का विशेष ध्यान भी रखते हैं कि हमारी खबरें और हमारी भाषा कभी भी आपको आपके परिवार के सामने या आपके बच्चों के सामने असहज ना करे। लेकिन मीडिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके लिए खबरों में और मनोहर कहानियों के बीच कोई अंतर नहीं है। खबरों को कच्चे माल की तरह सस्ती सोच वाली फैक्ट्री में डाला जाता है और फिर उन्हें अश्लील बनाकर आपके सामने पेश कर दिया जाता है। भारत में TV देखना एक पारिवारिक गतिविधि माना जाता है। हमारे देश में ज्यादातर घरों में एक ही टेलीविजन सेट होता है और पूरा परिवार एक साथ बैठकर TV देखता है, चाहे वो सीरियल्स हों, फिल्में हों, मैच हो या फिर खबरें हों। और ऐसे समय में अचानक सस्ता और ओछा कंटेंट देखकर लोग शर्मिंदा हो जाते हैं और news चैनल बदलकर कोई entertainment चैनल या कोई दूसरा चैनल लगा लेते हैं। यहां आप पिछले कुछ हफ्तों की headlines और news कार्यक्रमों के शीर्षकों पर गौर कीजिए। मैं आज कुछ शीर्षक लिखकर लाया हूं आपको सुनाने के लिए, इन पर आप गौर कीजिएगा। और ये सारे ऐसे शीर्षक हैं जिनको पिछले हफ्ते या 10 दिन में आपने अलग अलग news channels पर देखा होगा और सुना होगा। अब सुनिए आप। हनीप्रीत की शहद वाली सहेली, होटल में हनीप्रीत की लीला, बुरके में बाबा की बेबी, हनीप्रीत की बेवफाई का डबल गेम, बलात्कारी बाबा की गुफा में कैद मुर्दे, बलात्कारी बाबा का यमलोक, बाबा और हनीप्रीत का डर्टी नाटक, हाथ से फिसल गई हनीप्रीत, जेल में बाबा को चाहिए सिर्फ हनीप्रीत, बाबा हनी की मिडनाइट पार्टी, हनीप्रीत का हनी ट्रैप, राम रहीम का दर्द हनीप्रीत, हनीप्रीत की सीक्रेट लव स्टोरी। इन टाइटल्स को और इन headlines को पढ़कर आपके मन में क्या विचार आ रहे हैं? हमारे बहुत सारे दर्शक मीडिया के इस रवैये और चरित्र से पीड़ित हैं और बहुत परेशान हैं, और इसीलिए हमें लगा कि यह देश के हर परिवार से जुड़ी हुई खबर है। असल में यह खबरों की खबर है। पिछले कई दिनों से देश भर के दर्शकों ने हमसे संपर्क किया और हमें कहा, असल में हमसे शिकायत की कि जो कुछ news channels पर दिखाया जा रहा है उससे उन्हें बहुत परेशानी हो रही है। वो अपने परिवार के साथ इस तरह की खबरें नहीं देख पा रहे हैं और उन्हें ऐसे कंटेंट पर बेहद आपत्ति है। इसलिए हमने कल आपके सामने कुछ सवाल रखे थे। हमने आपसे पूछा था कि क्या आप आजकल अपने परिवार के साथ news चैनल देखते हुए असहज महसूस करते हैं? क्या news चैनल अब अश्लील और हानिकारक हो चुके हैं? क्या आपको खबरों की जगह सस्ता entertainment दिया जा रहा है जो परिवार के साथ बैठकर नहीं देखा जा सकता, बच्चों के साथ बैठकर तो बिल्कुल नहीं?
ये वो तमाम सवाल हैं जिनका जवाब हाँ में है और ये बातें कहीं ना कहीं आपने भी महसूस जरूर की होंगी। आप अपने परिवार के साथ फिल्मों के चैनल देख सकते हैं, entertainment channels देख सकते हैं, लेकिन news चैनल शायद अब नहीं देख सकते, क्योंकि न्यूज चैनलों पर आजकल ऐसी खबरें दिखाई जा रही हैं जिनकी पारिवारिक वैल्यू शून्य है। इन खबरों को देखकर परिवार के सदस्यों को कई बार शर्मिंदगी होती है और गुस्सा भी आता है कि न्यूज चैनल आखिर क्या कर रहे हैं। और कई बार इस तरह का कंटेंट भी आपको दिखाया जाता है कि आपको जानकारी कम मिले और डर ज्यादा लगे। भारतीय न्यूज चैनलों का यह स्वरूप समय समय पर किसी चक्रवाती तूफान की तरह अक्सर आपके सामने आता रहता है और इसका ताजा उदाहरण 25 अगस्त के बाद खास तौर पर देखने को मिला। जिस तरह देश के आर्थिक हालात, आतंकवाद या महिलाओं की सुरक्षा पर अक्सर डिबेट होते हैं, न्यूज चैनलों पर दिन रात वैसी ही चर्चाएं और डिबेट बाबा और हनीप्रीत पर होने लगे। आज ही एक न्यूज चैनल ढेर सारे एक्सपर्ट्स को स्टूडियो में बुलाकर इस बात पर डिबेट कर रहा था, बहस कर रहा था कि हनीप्रीत और गुरप्रीत राम रहीम के बीच अवैध संबंध हैं या नहीं। अब जरा सोचिए, एक राष्ट्रीय चैनल किसी राष्ट्रीय मुद्दे पर बहस करने के बजाय इस मुद्दे पर बहस कर रहा है। बहस और डिबेट शो का स्तर इतना गिर जाएगा, ये किसी ने सोचा नहीं था। गुरमीत राम रहीम और हनीप्रीत से जुड़ी एक जैसी खबरें सभी न्यूज चैनलों के पास होती हैं, लेकिन हर चैनल उस खबर को एक्सक्लूसिव या फिर breaking news के तौर पर दिखाता है। पिछले कुछ हफ्तों में बाबा और हनीप्रीत पर नए नए खुलासे करने के लिए रिपोर्टर्स की पूरी की पूरी सेना मैदान में उतार दी गई थी। बाबा की गुफा हो या डेरा सच्चा सौदा का वंडरलैंड, इस वक्त हनीप्रीत लापता है, लेकिन पुलिस से ज्यादा उसकी तलाश न्यूज चैनल के रिपोर्टर कर रहे हैं। कई न्यूज चैनलों ने अपने रिपोर्टरों की सेना नेपाल तक भेज दी है ताकि वो हनीप्रीत के बारे में आपको लेटेस्ट खबरें दे सकें। और ऐसा लगता है जब इन news channels को देखते हैं कि पूरा देश हनीप्रीत का इंतजार कर रहा है। न्यूज चैनल का स्वरूप पारिवारिक होता है, लेकिन न्यूज चैनलों का आचरण पारिवारिक नहीं है। ये बात सबके मन में है, इसे लेकर लोगों में गुस्सा है। आज हमने देश के कई शहरों में दर्शकों से, लोगों से इस विषय पर बात की और उनकी प्रतिक्रिया भी आज आपको सुननी चाहिए।
Everybody's yelling and it's all very depressing. <laughs> So let's switch to a different channel. कुछ और चैनल देखे जिसमें कॉमेडी है या कुछ और लेस डिप्रेसिंग news. <laughs> आजकल news बहुत डिप्रेसिंग है।
Rather than reading and feeling lazy, it is better कि news देख लो आप और news बच्चों के साथ देखो, सो that easy होता है, एटलीस्ट एजुकेशन उनकी बढ़ती है, जनरल नॉलेज बढ़ती है।
बहुत बारी ऐसा होता है कि थोड़ा मर्डर्स एंड ऑल कुछ कुछ ऐसा कंटेंट होता है जिसमें we feel चाहे कि एक पेरेंट्स साथ में।
कुछ news channels हैं जो हम कह सकते हैं कि नहीं, हम फैमिली के साथ बैठ कर नहीं दे सकते, इन the sense कि दुनिया में क्या चल रहा है, हमारा भारत कहाँ खड़ा है, हमारा भारत में क्या है। हाँ, नो डाउट कि कुछ टॉपिक्स होते हैं उनके पास, but not every time.
जो बेसिर पैर के news के अंदर मसाला जोड़ के कुछ और झूठी खबरें जोड़ के वो जो प्रस्तुत की जाती है तो लगता है कि ये news नहीं है, ये तमाशा है।
फिर बच्चों को भी अवॉइड नहीं कर सकते आप, उनको फिर बताना ही पड़ेगा, पूरा डिटेल में जाके बताना पड़ता है। कई बार उनको नहीं भी उतनी नॉलेज देनी होती तो भी हमें फिर बताना पड़ता है कि ये news चैनल वालों की वजह से।
डिबेट होता है, अरे आप एक दिन तो छोड़िए, गरीब के बारे में बात कीजिए, हॉस्पिटल के बारे में बात कीजिए, ग्रोथ के बारे में बात कीजिए, अनएम्प्लॉयमेंट, ये तो पूरी तरह से निकल गया।
अनकंफर्टेबल होने का रीज़न ये है कि कुछ ऐसी भी news आती हैं रेप की, और उसमें कुछ ऐसे भी सीन दिखाए जाते हैं जो माँ बाप के साथ हम बैठ के नहीं देख सकते। बहुत अनकंफर्टेबल फील होता है बच्चों को, अगर जो ना देखना चाहे।
मुझे लगता है कि जो आजकल चल रहा है उसके बारे में बच्चों को और बाकी सभी लोगों को जानकारी होनी चाहिए ताकि वो अवेयरनेस बनी रहे।
हाँ, news चैनल की बता रहा हूँ मैं, कुछ कंटेंट ऐसा होता है जो नहीं देख सकते, और उससे ज़्यादा मैं कमर्शियल के बारे में कहूँगा, जो कमर्शियल आते हैं कुछ वो भी मतलब डिस्टर्बिंग होते हैं।
राम रहीम बाबा चल रहा है तो उसमें एक से एक खुलासे हो रहे हैं।
जी हाँ, ये करेक्ट है। पिछले 1-2 साल से जो है बाहर ही TV में सेंसेशनलाइज बहुत होगा, वो जरा उसका थोड़ा डिस्क्रिप्शन रहना। वो देखिए, ऐसा नहीं है कोई एक्सीडेंट हो आप बिल्कुल नीचे जाके वो खून दिखाना, उसका जो ऐसे डैमेजेस रहना वो ठीक नहीं है।
मेरी बेटी मुझे पूछेगी कि मम्मी ये क्या है, तो मुझे उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और अगर उसको <clears throat> कोई संकोच रखूंगी या उसको मैं नहीं कुछ नॉलेज दूंगी तो कल उठ के उसको कुछ पता ही नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है।
तो बड़े बड़े नेता ऐसे अपशब्द का प्रयोग करते हैं तभी हमें थोड़ा संकोच महसूस होता है। तो उनको भी उनकी लैंग्वेज पे थोड़ा कंट्रोल होना चाहिए कि आप नेशनल टेलीविज़न पर कैसे बात करें और क्या बात कर रहे हो।
हाँ, वो बहुत बुरा लगता है। ये छोटे बच्चे खेल रहे हैं, वो देख रहे हैं कि ये क्या चल रहा है, तो वो पूछते हैं कि क्या हो रहा है, तो हम उसको समझा नहीं रहे। इसलिए ये news चैनल वाले जो बता रहे हैं वो रेप का सीन दिखा रहे हैं, वो बार बार दिखा रहे हैं, वो नहीं दिखाना चाहिए, वो बहुत बुरा है।
उससे बेटर है कि हम लोग न्यूज़पेपर पढ़ लें, देख उसमें ज़्यादा मसाला ही ऐड किया जाता है जिसका सिर्फ ऑडियंस अट्रैक्ट होता है, लेकिन news ज़्यादा ऑथेंटिक नहीं रहता है news channels का।
फिल्में दिखाने वाले TV channels और entertainment channels में कंटेंट पर किसी तरह का कोई ना कोई नियंत्रण जरूर रहता है और आपको ये पहले से बता दिया जाता है कि जो कार्यक्रम दिखाया जा रहा है वो 15 साल या 18 साल की उम्र से ज्यादा के लोगों को ही देखना चाहिए, ये चेतावनी दे दी जाती है। फिल्मों में भी ऐसा होता है क्योंकि फिल्मों में आपने देखा होगा सेंसर बोर्ड होता है, सेंसर बोर्ड फिल्म को पास करता है, लेकिन news channels के लिए ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है और ये बहुत चिंता की बात है। ये खबर देश के हर परिवार की खबर है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारे देश में करीब 78 करोड़ लोग टेलीविजन देखते हैं। देश के 18 करोड़ 30 लाख घरों में TV सेट्स हैं। भारत के 64% परिवार TV देखते हैं और भारत में करीब 22 करोड़ लोग ऐसे हैं जो news चैनल देखते हैं। हमारे देश में TV देखने वाले लोग हर रोज औसतन 2 घंटे 11 मिनट तक टेलीविजन देखते हैं। यानी टेलीविजन और news लोगों के जीवन का एक बहुत अहम हिस्सा है और उसका लोगों के जीवन पर, लोगों के दिल और दिमाग पर बहुत गहरा असर पड़ता है। पहले पूरे देश में सिर्फ एक ही TV चैनल हुआ करता था और वो था दूरदर्शन। तब दूरदर्शन में भी बहुत कम news बुलेटिन्स आया करते थे। इसके बाद देश को नए नजरिए की जरूरत महसूस होने लगी। लोगों को लगा कि खबरों को सरकारी news प्लेटफॉर्म से आजाद होना चाहिए, इसलिए पहले प्राइवेट news channels आए, फिर उन पर news बुलेटिन दिखाए जाने लगे और बाद में प्राइवेट news channels की शुरुआत हो गई। जी ने देश के पहले private news channel Zee News की शुरुआत की थी। Zee News की शुरुआत वर्ष 1999 में हुई थी, लेकिन उससे भी पहले जी ने अपने दूसरे चैनल यानी अपने मुख्य चैनल जी TV पर देश के पहले प्राइवेट news बुलेटिन की शुरुआत कर दी थी। हमारे बहुत सारे पुराने दर्शकों को याद होगा, 13 मार्च 1995 को जी TV पर प्राइवेट news इंडस्ट्री का पहला news बुलेटिन पढ़ा गया था। ये एक बहुत ही क्रांतिकारी बदलाव था और इसके बाद वक्त के साथ साथ भारत में news चैनलों की बाढ़ आ गई।
पाकिस्तान में सरकार का MQM leader Altaf Hussain Karachi और बाकी लीडरें बीजेपी शिवसेना अलायंस को 137 seats मिली हैं।
आज पूरे देश में 391 news चैनल हैं। जी हां, लगभग 400 news channels. शुरुआत में news चैनलों को बदलाव और सच्चाई की मशाल के रूप में देखा जाता था, लेकिन इसके बाद टेलीविजन की दुनिया का व्यवसायीकरण हो गया। धीरे धीरे news चैनलों में कंपटीशन बढ़ता चला गया और news चैनलों की दुनिया में टीआरपी की एंट्री हो गई, क्योंकि यह कैसे पता चले कि कौन सा चैनल आगे चल रहा है, कौन सा चैनल पीछे, और इसीलिए टीआरपी का आविष्कार किया गया। टीआरपी को आप news की करेंसी भी कह सकते हैं और news इंडस्ट्री टीआरपी के आधार पर ही चलती है। जिस चैनल की जितनी ज्यादा टीआरपी होती है वो उतना ही ज्यादा पैसा कमाता है और विज्ञापनों का रेट भी उसी के हिसाब से तय होता है। अब इसी टीआरपी के लिए news चैनल सारी हदें पार कर रहे हैं। उन्हें यह समझ में नहीं आ रहा कि व्यावसायिकता और अश्लीलता को अलग करने वाली लकीर बहुत पतली होती है और उसे पार करने वाले news चैनल कभी भी लोगों के मन में भरोसा पैदा नहीं कर पाते। आज के दौर में news की करेंसी टीआरपी है, जबकि नैतिकता के आधार पर भरोसे को news की असली करेंसी होना चाहिए था। भरोसे की कोई करेंसी नहीं है, लेकिन टीआरपी की करेंसी जरूर है और यह पूरी लूट उसी के लिए है। news channels के आचरण को लेकर Zee News ने पूरे भारत से एक सवाल पूछा है, आप सबसे एक सवाल पूछा है और हम इस सवाल पर आपकी राय जानना चाहते हैं, आपकी ईमानदार राय जानना चाहते हैं। क्या आप आजकल अपने परिवार के साथ news चैनल देखने में असहज महसूस करते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो ZN लिखकर स्पेस दीजिए, फिर Y लिखिए। अगर आपका जवाब ना है तो ZN लिखकर स्पेस दीजिए और N लिखिए और 57575 पर SMS कर दीजिए। आपके जवाब ही ये तय करेंगे कि हमारे देश में news का भविष्य कैसा होगा। और ये आपके लिए एक अच्छा मौका है तमाम news channels को ये बताने का कि आप news channels के बारे में क्या सोचते हैं, आपकी राय क्या है। नहीं तो आपने देखा होगा ये वन वे ट्रैफिक होता है, news चैनल को जो दिखाना होता है आपको दिखाकर चला जाता है। आप कभी news चैनल से ये नहीं कह पाते कि आपको उनका प्रोग्राम अच्छा लगा या नहीं। सवाल यह भी है कि क्या भारत के लोगों की सोच इतनी घटिया हो चुकी है, उनका स्तर, उनकी पसंद इतनी नीचे गिर चुकी है कि उन्हें news चैनलों पर इस तरह का स्तरहीन कंटेंट पसंद आ रहा है? क्योंकि अगर आप टीआरपी चार्ट्स पर नजर डालेंगे तो आपको यही पता चलेगा कि लोग इसी तरह का कंटेंट बड़े चाव से देख रहे हैं, इसी तरह के कार्यक्रमों को देख रहे हैं। आज भी हमें इस बात पर यकीन है कि लोगों की सोच इतनी स्तरहीन नहीं है, भारत के लोगों की पसंद इतनी नीचे नहीं गिर सकती कि वो ऐसी ओछी खबरें कभी भी पसंद करें। ये एक बहुत बड़ी समस्या है और इसका समाधान हमें और आपको मिलकर ही करना होगा। इसका क्या समाधान हो सकता है सीधा सीधा हम भी नहीं जानते, लेकिन समाधान खोजने के लिए सबसे पहले उस मुद्दे को उठाना जरूरी है और उस समस्या को पहचानना और उसे स्वीकार करना जरूरी है। हमने इस समस्या को पहचाना है, इसे स्वीकार किया है और अब इस समस्या को आपके सामने लेकर आए हैं। अब आपको इसमें एक अहम भूमिका निभानी है और तब इस समस्या का समाधान हम और आप मिलकर ढूंढ सकते हैं, निकाल सकते हैं।